हासी प्रसाशन हाथ पर हाथ धरे बैठा रहा और शहर में दो एतिहासिक सनों पर गुरुवार को लगे मेलों में हजारों की भीड जुट गई मेलों में लोगों की भीड बढ़ने पर प्रसाशन नीन सी जागा और आनन फाननवी नायब तहसीलदार को पुलिस फोर्स के साथ मोके पर भेजा पुलिस ने दिहासिक किले और चार कुतुब के गेट पर वैरिकेटिंग बंद कर मेले को बंद करवाया हजारों लोगों को मेले से वापिस भेजा गया आपको बता दें कि कोरोना वाइरस से बचाव के लिए सरकार ने भीड कत्रित ना करने के निदेश दे रखी हैं और एसाई ने सभी इतिहासिक स्नों को आम लोगों के लिए बंद कर दिया है लेकिन सरकार के इन फर्मानों पर आस्ता भारी पड़ रही है गुरुबार को शहर के इतिहासिक पृत्वी राज चोहान के किले पर चैत्र महीने का सलाना मेला लगता है लेकिन सरकार ने भीड जमान ना होने के सक्त हिदायत जारी कर रखी है बुद्वार को इतिहासिक किले पर पूरी राज जागरन और भंडारा चलता रहा लेकिन प्रसाशन ने कोयक्षन नहीं लिया वहीं गुरुवार सुबा होते ही एतिहासिक किले और चार कुतुब दरगाह पर हजारों श्रधालों की भीड उमड पड़ी जिसके बाद प्रसाशन के हात्मा फूल गए और नायब तहसील दाल भीड को हटाने के लिए पहुँच गई करीब दो घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद किले को श्रधालों की भीड से खाली करवाया गया हमें सुचना मिली कि यापे 2000 जादा लोग इखटे होए कि यापे हर गीर पार जो मिला लगता है उसको प्लक्स में लोग इखटे होगे ते पर जैसा कि आप सभी जानते की कोरोना वारस का प्रकॉप चल रहा है तो हमें SDM साब की तरफ से आदेश दिये गया है कि यहां से बीड जो इकत्रित होगे उसे हटाया जाए उसी के लिए हम स्टेप्स ले रहे है और अब साफिय तक सिटेशन कंट्रोल में सो दो सो लोग रह गये हैं उनको भी हम जल्दी हटा गये तो कोई बंद ऊपर दर्शन के लिए लोगों को आने नहीं दिया जा रहा है बादेश एंट्री सारी हमने क्लॉज कर दिये और जैसे यहां से लोग चले जाएगे हम एक्जिट सब एंट्री सब क्लॉज कर देगे हम पुलिस वाले लगा देगे